जय हिंद दोस्तों, मैं Bhupendra Namdev. कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में मस्त होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यह पेपर एसएससी जीडी का प्रीवियस ईयर का पेपर है, यानी जो आपकी पिछली भर्तियाँ एसएससी जीडी की निकली हुई थी उसका यह पूरा आंसर की है। तो आज हम हिंदी के सेक्शन को या हिंदी के पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों ये आप इसमें साफ-साफ देख सकते हो, सेक्शन पार्ट डी हिंदी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एसएससी जीडी के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, चाहे वो आपके 2018 के हों, चाहे 2020 के हों, चाहे 2022 के हों, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ प्रीवियस ईयर के पेपर जिसमें आपका जीके, रीजनिंग, मैथ और हिंदी के पेपर शामिल हैं, वो मैं सॉल्व करवाया हूं। तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वीडियो प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। ये रहा हिंदी का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सा अमृत शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो देखो दोस्तों, सुधा जो है वो भी अमृत का पर्यायवाची होता है, सोम भी होता है, अमी भी होता है, लेकिन ऑप्शन थ्री आपका क्षीर आपका अमृत का पर्यायवाची शब्द नहीं होता है। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। तो क्षीर किसका होता है? तो दोस्तों क्षीर पर्यायवाची शब्द जो है वो आपका दूध का है। किसका है? दूध का है। ठीक है, और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट के पेपर लगाओगे, उतना आपके लिए बेस्ट रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा अंक आपके आएंगे, चाहे वो हिंदी का हो, चाहे वो आपका ए, मैथ का हो, चाहे वो आपका रीजनिंग का हो। जितना प्रैक्टिस सेट लगाओगे उतना आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो प्रश्न है अगला आपका, जो पहले ना हुआ हो, इस वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है। तो दोस्तों जो पहले ना हुआ हो उसे हम कहते हैं अपूर्व। क्या कहते हैं? अपूर्व। वो तो नाम से पता चल रहा है, तो ऑप्शन फोर ही बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, और अन्यत्र का मतलब होता है दूसरी जगह है, और पूर्व का मतलब है जो पहले हुआ हो। जैसे कि लिख, लिख देते हैं ना, आपने पढ़ा होगा पोस्टर में कहते हैं पूर्व विधायक, मतलब ये पहले विधायक रह चुके हैं, पहले के विधायक है, पूर्व विधायक। ठीक है, तो अगला प्रश्न देखिए आप। अगला प्रश्न है, नीचे दिए नीचे दिए गए वाक्य से रेखांकित अंश के स्थान पर सबसे उपयुक्त विकल्प कौन सा होगा? तो वाक्य है आपका, गीता को अचार अच्छी लगती है। तो इसके स्थान पर जहां मैं अंडरलाइन किया हूं, इसके स्थान पर कौन सा ऑप्शन आपका सबसे बेस्ट बैठेगा ये आपको बताना है। तो अगर अगर आप हम ऑप्शन को एक्सप्लेन करें, जैसे गीता को अचार अच्छे लगता है तो, तो ये मैच नहीं कर रहा। दूसरा देखो, गीता को अचार अच्छी लगते हैं, ये भी सही नहीं है। तीसरा देखो, गीता को अचार अच्छे अच्छे लगता है, अच्छे लगता है, तो ये भी सही नहीं है। ऑप्शन फोर आपका देखिए, गीता को अचार अच्छा लगता है, तो ये जो है बिल्कुल उपयुक्त शब्द है, ठीक है, तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी ऑप्शन आपको पढ़ने में ही गलत लग रहे होंगे। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक वाक्य क्रिया विशेषण से संबंध रखता है? तो क्रिया विशेषण से उसने पूछा है, तो वो है आपका ऑप्शन फोर, ठीक है। अदर ऑप्शन एक्सप्लेन करना चाहो तो आप पढ़ के देख सकते हो। ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही होगा। अशोक कल खेलेगा, कब खेलेगा? कल खेलेगा, तो ऑप्शन फोर ही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी रेखा गाती है, अनुराधा आएगी, राहुल पढ़ता है, तो ये तो आपका नहीं है, ऑप्शन फोर ही बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, यह हाथी विशालकाय है, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित शब्द के उचित पर्यायवाची शब्द का चयन विकल्पों में से कीजिए। तो आपका जो ये अंडरलाइन है हाथी, इसके स्थान पर कौन सा विकल्प आएगा ये आपको बताना है। तो देखिए, हाथी का पर्यायवाची पूछा है तो हाथी का पर्यायवाची होता हस्ती, क्या होता? हस्ती, ठीक है। तो यहाँ कौन सा आएगा? ऑप्शन फोर आएगा, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको हस्ती नहीं लगाना है, ठीक है, तो आपको अगर इनका पता है जैसे मृग, तो मृग का क्या होता है पर्यायवाची? मृग किसका पर्यायवाची है? हिरण का पर्यायवाची है, ठीक है। तो ये हाथी का पर्यायवाची तो है नहीं, तो ये तो गलत हो जाएगा। घोड़ा किसका पर्यायवाची? घोड़ा घोड़ा का पर्यायवाची होता है। सिंह किसका पर्यायवाची? शेर का पर्यायवाची होता है। तो आपका हाथी का पूछा तो हाथी का होता है हस्ती, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, ईद का डैश होना, इस मुहावरे को पूरा करें। तो ईद का ईदी होना, सेवई होना, मिठाई होना कि चांद होना। तो राइट आंसर होगा ईद का चांद होना, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही होगा। चांद, ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ होता है बहुत दिनों बाद मिलना। ये लोग, ये प्रश्न तो अपन लोग क्या है कि पाँच छः की, जब हम पाँच में पढ़ते थे, तीन चार में, तब हम शायद पढ़ते थे, ठीक है ना, ये मुहावरे पाँच छः की क्लास में पढ़ते थे। ईद का चांद होना, ठीक है ना, नौ दो ग्यारह होना। तो कहीं कहीं क्या है कि आसान प्रश्न पूछ लेते हैं और कहीं कहीं ऐसा पूछ लेते हैं कि उसका शब्द का मतलब भी पता ना हो, ठीक है। अगला देखिए, मेघदूतम महाकवि कालिदास का महत्वपूर्ण ग्रंथ है। वाक्य में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो आपका जो ये वाक्य दिया गया है इसमें आपको बताना है कौन सा अशुद्ध वाक्य लिखा, अशुद्ध शब्द लिखा हुआ है, मतलब गलत त्रुटिपूर्ण लिखा हुआ है। तो कौन सा लिखा हुआ है?
कालिदास लिखा हुआ है। कौन सा लिखा है? कालिदास। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। तो कालिदास कैसे लिखा जाता है? ऐसे, कालिदास, ये होता है आपका सही रूप, ठीक है। सही वर्तनी ऐसी होती कालिदास की, तब कि यहाँ बड़ी ली लगी हुई है, इसलिए यही आपका गलत है। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। <coughs> सॉरी एक मिनट। तो भाई साहब अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित विकल्पों में से किस एक वाक्य में साप शब्द के लिए उचित विलोम शब्द का प्रयोग हुआ है? तो आपका जो ये साप शब्द है इसका विलोम शब्द आपको बताना है। तो साप शब्द का विलोम शब्द होता है, आप अगर आपने महाभारत रामायण देखी होती होगी हो तो उसमें कहते हैं शराब दे दिया। शराब मतलब वही सांप का ये समानार्थी शब्द है, मतलब शराब दे दिया तो मतलब सांप। तो सांप का उल्टा क्या होगा? शराब का वरदान दे दिया, मतलब आशीर्वाद। वरदान कैसे देते हैं? आशीर्वाद ही तो देते हैं। तो आपका किस वाक्य में प्रयोग हुआ है सांप का विलोम शब्द? ऑप्शन फोर में, आपके आशीर्वाद से हम कुशल हैं। किसके? आपके। तो आशीर्वाद जो है वो आपका सांप का विलोम शब्द है, तो ऑप्शन फोर ही बिल्कुल सही हो जाएगा। सांप मतलब शराब, ठीक है, आशीर्वाद मतलब वरदान। तो शराब का उल्टा होता है वरदान, तो सांप का उल्टा आशीर्वाद। समझ में आ गया? अगला देखो, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य के रिक्त स्थान के लिए सबसे उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? तो वाक्य है, मेरे बच्चे प्रतिदिन डैश टहलने जाते हैं। तो आपके ऑप्शन दिए गए हैं, मेरे बच्चे प्रतिदिन औंधे मुंह टहलने जाते हैं, गिरे मुंह टहलने जाते हैं, अंधेरे मुंह टहलने जाते हैं कि फटे मुंह टहलने जाते हैं। तो इस मुहावरे का राइट आंसर होगा अंधेरे मुंह टहलने जाते हैं। कैसे जाते हैं? अंधेरे मुंह। अंधेरे मुंह मुहावरे का अर्थ होता है उजाला होने से पूर्व। क्या होता है? उजाला होने से पूर्व टहलने जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, वह स्थान जहां स्थायी महत्व की वस्तुओं का संग्रह हो, इस वाक्य इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा संग्रहालय। पुस्तकालय होगा नहीं, विद्यालय होगा नहीं, ना कि आपका प्रयोगशाला होगा, ठीक है। तो ये तो आसान प्रश्न है। वह स्थान जहाँ स्थायी महत्व की वस्तुओं का संग्रह हो उसे हम संग्रहालय कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न वाक्य के रेखांकित अंश के स्थान पर सबसे उपयुक्त विकल्प कौन सा होगा? तो एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आपके दोस्तों 20 में से कितने अंक बने हैं ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। तो आपका वाक्य है, बेटों में युद्ध हो गई। क्या हो गई? युद्ध हो गई। तो ये तो भाई युद्ध तो आपका पहले से ही गलत हो रहा है, युद्ध हो गई, ठीक है। तो युद्ध के स्थान पर कौन सा आएगा ये आपको बताना है। तो भैया युद्ध तो आएगा नहीं, बेटों में पिटाई हो गई, ये भी नहीं आएगा। उपयुक्त बताना है, कौन सा उपयुक्त मतलब कौन सा सबसे बेस्ट बैठेगा। तो बेटों में संग्राम हो गई, ये भी सही नहीं है। बेटों में लड़ाई हो गई, तो ये सबसे सही है, तो ऑप्शन फोर ही बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, सबसे बेस्ट बताना पड़ता है। तो ज़्यादा कुछ नहीं, देखो मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, आपके अधिकतर वर्तनी वाले रहेंगे, शुद्ध अशुद्ध वाले मतलब त्रुटिपूर्ण वाले रहेंगे, रिक्त स्थान वाले रहेंगे, तो ऐसे प्रश्न बन जाते हैं। विलोम शब्द पर्यायवाची एक एक दो, एक प्रश्न दो प्रश्न, किसी में एक भी नहीं है विलोम शब्द। मैं देखा हूँ विलोम शब्द आपका एक ही पूछा गया है, विलोम शब्द एक, पर्यायवाची एक। ठीक है, इससे ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिले हैं। शुद्ध अशुद्ध वाले आपको जरूर देखने को मिलेंगे। एक वाक्य लिख देंगे, उसमें बताएंगे कौन सा, कौन सा ये शब्द आपका अशुद्ध लिखा हुआ है, कौन सी अशुद्ध वर्तनी है, ऐसा कुछ पूछते हैं। और रिक्त स्थान वाला, और सार्थक शब्द आपके दो से तीन मिलेंगे। ठीक है, दो प्रश्न तो देखने को मिलते ही हैं, तीन नहीं कहूँ तो, और मुहावरे आपके दो से तीन मिलेंगे। ठीक है, पाँच अंक का गद्यांश तो आपका क्लियर ही है। अगला प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से दिए गए वाक्य के अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो दोस्तों वाक्य है, उसे कई ऐसी घटनाएं याद हैं जो उसकी जवानी में घटित घटित हुई थी। तो इसमें आपको कहाँ त्रुटि लगी, ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में कहाँ त्रुटि है, तो आपका ऑप्शन टू में त्रुटि है। कहाँ पर है, ये आपका घटनाएं जो है ये आपका गलत लिखा है, अशुद्ध लिखा है। कैसे लिखा जाता है, ऐसे लिखा जाता है। यहाँ पर एक बिंदी होती है, कहाँ होती है, यहाँ पर एक बिंदी होती है, यहाँ बिंदी नहीं है इसलिए यही गलत है। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही हो जाएगा। अशुद्ध भाग पूछा है, पूछा नहीं है, देखो ये लिखा है अशुद्ध भाग कौन सा है, तो यही आपका अशुद्ध भाग है, ऑप्शन टू बिल्कुल सही। अगला देखिए, जो लोक में संभव ना हो वाक्यांश के लिए सार्थक एक शब्द क्या होगा, वाक्यांश के लिए सार्थक एक शब्द क्या होगा। तो भैया जो लोक में संभव ना हो उसे अलौकिक कहते हैं। क्या कहते हैं, अलौकिक कहते हैं। क्या ये दृश्य कितना अलौकिक है, ऐसा आपने सुना होगा, ये दृश्य कितना अलौकिक है। ठीक है, तो जो लोक में संभव ना हो उसे अलौकिक कहते हैं। ठीक है, ये तो आएगा नहीं, ये तो आएगा नहीं, लौकिक आएगा नहीं, ना हो हुआ है तो लौकिक तो वैसे भी नहीं आएगा, ऑप्शन वन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, अविचल का विलोम निम्न में से नहीं है। तो दोस्तों जड़ नहीं है, कौन सा नहीं है, जड़ नहीं है, ऑप्शन वन बिल्कुल सही। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है। सर्वनाम संबंधी पूछा उसने, तो मुझे पता है कि आज वहाँ वह यहाँ आएगा। ठीक है, तुम्हारे लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, वह तो बिल्कुल पत्थर बन गया। तुम तुम तेरा घर स्वयं, यही आपका अशुद्धि है, सर्वनाम संबंधी, ठीक है। तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका पाँच अंक का गद्यांश, ठीक है। इसमें आपका माइंड चेक किया जाता है, माइंड समझ लीजिए कि आपकी सोचने की क्षमता क्या है, कि कैसे आप प्रश्न का उत्तर देते हो, कैसे आप रिक्त स्थान को भरोगे, और ठीक है, और आपका जो प्रश्न का जो आंसर है वो आपको गद्यांश में ही छिपा रहता है, ठीक है। किस टॉपिक के ऊपर गद्यांश है, ठीक है, तो वहाँ से भी आप प्रश्न का सही उत्तर दे सकते हो। मतलब सोचने की क्षमता क्या है आपकी, समझ में आ रहा। तो भैया गद्यांश से पढ़ो, गद्यांश को कह रहा है पहले पूरा संसार एक परिवार के डैश था, तो एक परिवार के भीतर था, एक परिवार के समान था, सामान था, अंदर था। तो भैया अंदर और भीतर तो आएगा नहीं, ठीक है। सामान और सामान में जो सही शब्द होता है वो होता है ये वाला, ठीक है। इसमें बना है बड़ा सा, तो ये भी गलत हो जाएगा, ऑप्शन टू बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला है यहाँ से, एक मिनट एक मिनट, हाँ पढ़ो। अब टुकड़ों में बंटकर एक दूसरे डैश दूर हो चुके हैं, एक दूसरे से दूर हो चुका है। अब टुकड़ों में बंटकर एक दूसरे से दूर हो चुका है, एक दूसरे के दूर हो चुका है, तो के तो आपका उपयुक्त शब्द नहीं है भैया। ने हो चुका है तो ये भी नहीं, मैं हो चुका है ये भी नहीं है। अब टुकड़ों में बंटकर एक दूसरे से दूर हो चुका है, तो ऑप्शन टू बिल्कुल, ये तो आसान है यार गद्यांश, इसमें एक्सप्लेन करना भी आपको सही नहीं है, ठीक है, आसान है। कहीं कहीं ऐसा गद्यांश आता है बहुत कठिन होता है, लेकिन तो आसान है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। पहले बड़े बड़े दालानों आंगनों में सब डैश रहते थे, मिलजुल कर रहते थे। कैसे रहते थे? मिल मिलजुल कर रहते थे। पहले के आदमी अपने घर पर ही देख लो, दुनियादारी छोड़ो, अपने घर पर ही देखो, पैसे पहले कैसे रहते थे, दाई बब्बा कक्का कक्की सब संगे रहते थे, चाचा चाची सब संगे रहते थे। लेकिन आपका देखो तो सब अलग अलग रहते हैं, भैया हमको अलग चाहिए, मुझे बंटवारा चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, ये ले लो मेरा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री, मिलजुल कर रहते थे। अगला देखिए, फिर है डैश, एक मिनट यहाँ से, डैश छोटे छोटे डिब्बों जैसे घरों में जीवन सिमटने, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, रहते थे, डैश छोटे छोटे डिब्बों जैसे, तो अब छोटे छोटे डिब्बों जैसे घरों में, तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। सब छोटे छोटे डिब्बों जैसे, ये तो सही है, सभी जब अब, अब ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा, ठीक है। पहले के ज़माने की बात हो रही है और अब के ज़माने की बात हो रही है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। तो जब उसने बोल दिया पहले, जब यहाँ उसने शब्द यहाँ पर प्रयोग किया कि पहले रहते थे, तो अब कहा है अब छोटे छोटे डब्बों जैसे घरों में रह रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहा है, समझ में आ रहा है ना।
फिर देखिए घरों में जीव घरों में जीवन सिमटने डैश है, जीवन सिमटने लगा है, ठीक है, तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा। आसान गद्यांश से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों ये थे आपके एसएससी जीडी में पूछे गए हिंदी के प्रश्न। वीडियो कैसा लगा बिल्कुल जरूर बताएं। और ये गद्यांश में आपको ऐसा गद्यांश है इसमें आप पाँच में से पाँच ले सकते हो, ठीक है, इससे कम नहीं आना चाहिए। बहुत ही आसान गद्यांश था ये, बहुत ही आसान कहूँगा मैं इसको। किसी कैंडिडेट का देखो क्या लगाया है इसने, पंद्रह से देखो, हाँ यहाँ से देखो, ऑप्शन टू बिल्कुल सही, ऑप्शन टू बिल्कुल सही, option three, option three, option two, बिल्कुल आसान गद्यांश था यार, सब बच्चा भी लगा देगा।